बस इस इंडिकेटर को अप्लाई करो, यहाँ पे क्रॉस सिग्नल ऊपर में दिखाता है, सेल करो और एक लंबी रैली को एंजॉय करो। बस आपको नीचे में यहाँ पे एक क्रॉस ओवर होता है और बाइंग करो और होल्ड करो और एक बेहतर प्रॉफिट बनाओ इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से। जी नमस्कार, आप सभी को एक और नई लर्निंग स्ट्रैटेजी के वीडियो पे मैं स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे आरएसआई के मदद से कैसे निफ्टी और बैंक निफ्टी में दोनों में हम लोग स्कैल्पिंग कर सकते हैं। निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए ये स्ट्रैटेजी है और इस स्ट्रैटेजी की अगर बात करें तो हम लोग रिस्क रिवार्ड अगर वन इस टू टू से नीचे का रिस्क रिवार्ड मिलता ही नहीं है। अगर मैक्सिमम हम लोग कहें तो वन इस टू इसमें टेन तक का भी रिस्क रिवार्ड आपको मिलता है। अगर आप थोड़ा Pro Trader है, आपको कॉन्फिडेंट है कि मैं पोजीशन को, प्रॉफिट वाले पोजीशन को होल्ड कर सकता हूं, तो यहाँ पे वन इस टू टेन का भी आप रिस्क रिवार्ड घर लेके जा सकते हैं। इस स्ट्रैटेजी को मैंने बहुत बैक टेस्टिंग किया, इम्प्लीमेंट किया, इस स्ट्रैटेजी ने मेरे Loss को Recover किया। तो अगर आप भी इसको यूज करते हैं तो डेफिनेटली है कि आपको भी यहाँ पे अगर लॉस मेकिंग Trader है तो Loss Recover कर करके कि प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएंगे। लेकिन इसका टर्म एंड कंडीशन है कि आपको लगातार एक मंथ तक इस स्ट्रैटेजी को आपको यूज करना है, उसके बाद आपका रिजल्ट जो ट्रेडिंग करियर का होगा वो टोटली चेंज हो जाएगा। ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ। तो चलिए समय गवाए बिना आपको यहाँ पे स्ट्रैटेजी के पार्ट्स में लेकर करके चलता हूँ। तो सबसे पहले इस स्ट्रैटेजी को हम लोग निफ्टी या बैंक निफ्टी में कहीं भी कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि जो टाइम फ्रेम होता है वहाँ पे टाइम फ्रेम को हम लोग को थ्री मिनट करना होगा। सबसे पहले हमें टाइम फ्रेम को चेंज करना होगा थ्री मिनट पे, और उसके बाद यहाँ पे एक आपको RSI indicator plot करना होगा। यहाँ इंडिकेटर सेक्शन में वहाँ पे आपको आरएसआई टाइप करना होगा, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। ये आपका चार्ट पे यहाँ पे प्लॉट हो जाएगा। चार्ट पे प्लॉट होने के बाद मैंने इसका सारा सेटिंग कैसे करना है, कौन से सेटिंग रखना है और कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है, ये सारे आपको डिस्क्रिप्शन में एक पीडीएफ मैं जनरेट कर करके दे दिया हूँ। आप उस पीडीएफ को चेकआउट कर लीजिएगा। वहाँ पे पूरी स्ट्रैटेजी को पीडीएफ में ब्रीफली वे में एक्सप्लेन किया हुआ है कि कैसे चार्ट पे प्लॉट करेंगे, कैसे सेटिंग करेंगे, कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस स्ट्रैटेजी का, जो एक्सट्रीमली पार्ट्स है वो मैंने पीडीएफ में कवर कर रखा है। तो आप डेफिनेटली पीडीएफ को चेकआउट कर लीजिएगा। पीडीएफ में सारे सेटिंग मैंने दे रखा है। चेकआउट करने के बाद आपको यहाँ पे इंडिकेटर इस तरीके का आपको दिखाई देगा। अब इसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है, इस स्ट्रैटेजी को कैसे यूज करना है, वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे।
तो देखिए यहाँ पे एक ये ऊपर वाले लेवल है यहाँ पे 60 का, और ये मिडिल वाला लेवल है जो मिडिल बैंड इसको बोला जाता है वो 50 का, और नीचे वाला जो बैंड है वो 40 का है। यहाँ पे 60, 50 एंड 40 दो बैंड आपको यहाँ पे सेट करना है। ये दो आपका इंडिकेटर है, एक आरएसआई, एक RSI moving average based indicator है। अब इसमें क्या करना है कि देखिए यहाँ पे आपको दिखाते हैं कि जैसे ही 60 के ऊपर ये जाएगा तो आपको ये मान कर कर चलना होगा कि मार्केट में अब यहाँ पे ओवरबाउट हो चुका है। As a three minute time frame पे हम लोग स्कैल्पिंग के लिए बात कर रहे हैं, यहाँ पे एक शॉर्टिंग पोजीशन बनाने का मौका मिल सकता है। और जैसे ही 60% के ऊपर यहाँ पे एक red and green when both indicator cross each other, अगर इन दोनों इंडिकेटर आपस में क्रॉस ओवर होते हैं और क्रॉस ओवर होने के बाद रेड वाला इंडिकेटर नीचे और ग्रीन वाला इंडिकेटर जब ऊपर होगा तो हम लोग क्या करेंगे कि इसके हेल्प से यहाँ पे हम लोग एक पे हम लोग वर्टिकल लाइन को यहाँ पे मार्क करेंगे और यहाँ पे हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे कि इस एरिया पे सपोज that यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है, यानी कि इस कैंडल पे हमारा यहाँ पे ग्रीन वाले कैंडल पे हमारा यहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा है। तो जस्ट इसके नीचे हमें क्या करना होगा, जैसे ही इसकी लो को ब्रेकआउट होगा, यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए। जैसे ही इस वाले लो की कैंडल को ब्रेकआउट होगा ऊपर वाले की, हम लोग इसमें तुरंत सेलिंग पोजीशन बनाएंगे। अब इसके ऊपर यहाँ पे स्टॉप लॉस को हम लोग प्लॉट कर देंगे। मैं यहाँ पे आपको लाइव यहाँ पे बैक टेस्टिंग के माध्यम से आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि कैसे हम लोग इसमें ट्रेड लेंगे और कैसे हम लोग यहाँ पे टारगेट के लिए वेट करेंगे। तो यहाँ पे शॉर्टिंग पोजीशन करना है तो यहाँ पे हमारा ब्रेकआउट होता है। ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे देखेंगे हमारा इसके हाई के ऊपर स्टॉप लॉस बना, 14 पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस दिखा रहा है। वन इस टू टू को हमें टारगेट लेकर के चलना है, तो चौदह दूना अट्ठाईस हमें यहाँ पे वन इस टू टू मिल गया। फिर यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो one is to three, one is to four, one is to five, one is to six, one is to one is to five, यानी कि हमें देखेंगे तो वन इस टू फाइव से लेकर करके अगर और नीचे करें तो वन इस टू सिक्स का हमें यहाँ पे रिस्क एंड रिवार्ड यहाँ पे मिल चुका है। Risk and reward six point zero nine, यानी कि हम यहाँ पे चौदह रुपया को स्टॉप लॉस दे कर कर करके और यहाँ पे six one is to six point गुना हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से। सिंपल है, बस इसके क्रॉसओवर पे आंख मूंद कर करके जिस कैंडल पे क्रॉसओवर होगा वहाँ पे हमें मार्क करना है, उसके लो को ब्रेक करें, उस पर हमें सेल पोजीशन बना देना है। फिर उस सेम एज ए हमको बाइंग में करना है। बाइंग में क्या करना है कि जैसे ही ये नीचे वाले 40 के आसपास क्रॉसओवर हो या इसके नीचे हमें क्रॉसओवर हो, क्रॉसओवर होने के बाद ग्रीन कैंडल ग्रीन लाइन नीचे चला जाएगा और वो ग्रीन मूविंग एवरेज नीचे चला जाएगा, रेड मूविंग एवरेज ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे कि इस कैंडल पे हमारा क्रॉस ओवर होता है, तो बस इस क्रॉस ओवर पे हमें क्या करना है कि यहाँ पे हाई को मार्क कर देना है क्रॉस ओवर पे, और जस्ट इसको हमें इस कैंडल के जैसे ही हाई को ब्रेकआउट करेगा हम इसके प्रीवियस कैंडल को लो को स्टॉप लॉस मान कर करके इसमें वन इस टू टू के लिए हम लोग रखेंगे। तो यहाँ पे सात सेवन पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस बना और यहाँ पे अगर अगर देखें तो हम लोग यहाँ पे सिक्सटी एट पॉइंट का हमें वन वे टारगेट मिला इन निफ्टी में। तो अगर आप सात पॉइंट लगा कर करके नाइन, यहाँ पे आप देखेंगे कि वन इस टू नाइन का रिस्क रिवार्ड मिला है। ये एक ऐसा इंडिकेटर है ना, रियलिटी में बता रहा हूँ, सच में अगर आप इसको बैक टेस्टिंग सिर्फ करें, मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप इसका 10 दिन का डाटा को आप सिर्फ बैक टेस्टिंग करें। अगर 10 दिनों को बैक टेस्टिंग करने के बाद अगर आपका कॉन्फिडेंट अगर 90 टू 100 परसेंट अगर इंक्रीज नहीं होगा ना, तो मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइबर है तो अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, रिपोर्ट मार दीजिएगा कि स्कैमर है, गलत बताता है। मैं सारी चीज़ों को मैं 100% रियलिटी के साथ कर रहा हूँ कि सिर्फ आप 10 दिन के डेटा को आप यहाँ पे बैक टेस्टिंग करके देखिए, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ये सारा लॉस आपका Recover कर देगा जो चीज़ों को मैंने बताया है। उसके लिए अगर आप बेहतर अंडरस्टैंडिंग ले चाहते हैं स्ट्रैटेजी को हमेशा के लिए, तो इसका पीडीएफ भी आपको नीचे मिल जाएगा, आप वहां पे जाकर के चेकआउट कर लीजिएगा। देख रहे हैं one is to nine, one is to six का रिस्क रिवार्ड मिलता है इस स्कैल्पिंग के माध्यम से। ये हमेशा आपको बॉटम पे बाई करवाएगा, टॉप पे सेल करवाएगा, जिससे आप एक बेहतर प्रॉफिट बनाएंगे। दूसरी बात कि अगर इस बीच में यानी कि सपोज that यहाँ 50 के आसपास क्रॉस ओवर होता है तो ना हम लोग सेल करेंगे और ना हमें बाई करेंगे। बाई कभी करना है जब 40 के आसपास या 40 के नीचे क्रॉस ओवर होता है। सेल जब ही करेंगे जब 60 के ऊपर क्रॉस होता है या 60 के आसपास क्रॉस होता है, तब हम लोग यहाँ पे सेलिंग पोजीशन बनाएंगे इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से और एक ज़बरदस्त प्रॉफिट घर लेके जाएंगे। तो I hope इस स्ट्रैटेजी को आपको समझ में आया होगा। बैक टेस्टिंग कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।